दोस्तो स्वागत है आप साभी का हमारे इटू चनल हिंदी मूवी रेक्टर वर दोस्तो आज की मूवी की कहानी साइंस पिक्षन और एक्षन से भरी होने वाली है तो वीडियो को पूरा जरू देखना मूवी की सुरात हमें बता जाता है कि सूर्ज की सोलर बिंड और ग्लोवर बॉर्मिंग की वज़से प्रत्वी की 99% पॉपलेशन खत्मक हो चुकी है अब सिर्फ एक परसेंटी पॉपलेशन धर्थी पर बचिये जो कि अमीर और पड़े लेखे लोग होते हैं अब ये लोग को फिर से बनाना चाहते हैं लेकिन धर्थी पर इतने कम लोग हैं जिनसे काम नहीं कराया सकता तब काम कराने के लिए साइंट्री रोबोट्स को बनाने लगते हैं और जल्दी बहुत सारे रोबोट्स वित्यार कर ले जाते हैं और जल्दी अमीर लोगों के लिए एक आपको नहीं बना सकते और नहीं किई दूसरी रोबोट को बना सकते क्योंकर अगर वोट खुद ही रोबोट को बनाने लगे तो दुनिया के बचे हुई इनसान भी खत्म हो जाएंगे और इस धरती पर रोबोट का राज हो जाएगा मोवी की शुरुवात में हमें एक पुलिस ओफिसर को दिखा जाता है इस पुलिस ओफिसर को पास से कुछ आवाज आती है जब ये पुलिस ओफिसर वहां पहुंचता है जहां से आवाज आ रहे है तो वहां एक रोबोट को देखता है जो अपने आपको ठीक कर रहा होता है त पतना है कि उनकी कम्पपणी की रोबिट्स ने के कुत्ते को मार दी आए। इसलिए वो insurence के पैसे मांगते हैं। या do so, पते हैं। रोबोट को अपनी ID दिखाता है और रोबोट active हो जाता है। पते हैं। की बाई प्रेगनेंट है और चल़ दी Jack और उसकी बाई पेरेंट्स बनने वाले होते हैं तब इस जय को इसकी कंपनी के एक इंजिनेर का मैसे मिलता है उसे पढ़ताanorे जैक तुरंद अपने आपको ठीक कर रहा होता है इसलिए मैंने उसे सूट कर दिया जैक ये बास उनका हैरान रहा जाता है कि रोबोट अपने आपको कैसे ठीक कर सकता है जो कि नियम के खिलाफ है तब इंजिन बताता है कि इस रोबोट के अंदर से हमारी company के parts नहीं है जबकि इसके अंदर दूसरे parts लगे हुए और उसे एक nuclear battery मिलती है जिसे वो jack को दिखाता है यह battery इतनी powerful होती है कि इस battery से robot ज्यादा समय तक active रह सकता है और अपने आपको satellite से भी connect कर सकता है लेकिन यह battery बहुत कीमती होती है इसलिए बहुत कम ही पाई जाती है बाद जैक यह सब बात अपने दोस्त को बताता है जो उसकी company का manager होता है तब जैक का दोस्त कहता है तुम इस घमेले में मत पड़ोगे तुम्हारी एक family भी है उसके बाद जैक अपने दोस्त से अपने transfer की बात करता है क्योंकि वो समुद्र के पास वाली city में रहना चाता है क्योंकि समुद्र से जैक काफी जाद यादे जुड़ी होती है उसके बाद जैक कंस्ट्रक्शन एरिया में जाता है जहां एक आदमी उसे बताता है कि हम यहां खराब robots को पहंटते हैं जो कि सहर के बार बनी हुई होती है उसके बाद जैक चुपके से नीचे चला जाता है जहां बहुत सारे robots काम कर रहे होते हैं तब ही जैक को एक robot देखता है जो अपने आपको टी कर रहा होता है robot जैक को देखती खुद को आग लगा लिता है जिससे जैक डर जाता है कि robot आकर ऐसा क्यों कर रहा है उसने खुद को आग क्यों लगा ली उसके बाद जैक उस robot को उठा करके अपनी company में ले जाता है जहां उस robot से भी उन्हें एक nuclear battery मिलती है इसके बाद जैक का दोस्त कहता है तुम इस case को solo करो और मैं तुमारे transfer करवा दूँगा तब घर जाकर जैक अपनी wife को transfer की cover बताता है तो जैक की wife नाराग हो जाती है वो कहती है हमारा baby होने वाला हम इस सेर को छोड़कर नहीं जा चकती दोनों में argument होने लगते हैं उसके बाद जैक बाहर चला जाता है तब जैक उस जगह पहुंचता है जहाँ पुलिस वाले ने उस रोबोट को suit किया था वहाँ जैक को एक और नियुकले बैटरी मिल जाती है उसके बाद जैक उस पुलिस वाले को मदद के लिए मुडाता है उसके बाद वो पुलिस वाला एक रोबोटिक सांटिस्ट के पास ले करके पहुंचाता है वहाँ जैक को एक काफी एड़बांस फीमेल रोबोट मिलती है जो इंसानों को समझ सकती है तब जैक नियुकले बैटरी के बारे में बताता है इसे सुनकर फीमेल वैग्यानिक हैरान रहती है जैक उससे कहता है पर तुम्हें कुछ पता चले कि इन रोबोट को कौन बदल रहा है तो तुम मुझे कॉन्टेक्ट करना तब कंपनी के बड़े सांटिस्ट इस बात पर सोच रहे होते हैं कि कहीं जिस तरह से इनसन बंदर से इनसान बना उसी तरह के रोबोट अपने आपको डिवलप तो नहीं कर रहे है इसलिए वो जैक को तुरंद इस केस को सॉल्व करने के लिए कहते हैं तब जैक फिर से उसी सांटिस्ट के पाच आता है तब जैक को वो सांटिस्ट अपनी बिलू रोबोट को दिखाते है जिसे उसने खुद ही बनाया होता है वो बताती है मैंने तुमारी ली हुई नूकले बैटरी को इसमें डाल दिया है तब जैक देखता है कि अब वो बिलू रोट अपने आपको ठीक कर रही है और अब वो और भी जादा एडवांस बने गई है बैटरी के होने से तब ही कुछ बच्चे उस सांटिस्ट को सूट करके मार देते हैं तब ही जैक को मानने के लिए कुछ बुरे लोग पीछे पढ़ जाते हैं तब हम देखते हैं कि जैक को वो ब्लू रोबर्ट बचा रही होती है रात के अंधेरे में जैक की गाड़ी और उन बुरे लोगों की गाड़ी का टकर हो जाती है बुरे लोग मार जाते हैं असल में ये बुरे लोग न्यूकले बैटरी को पाना चाते थे तब सुबह हम देखते हैं कि जैक धरती पर पढ़ा है और ब्लू रोबोट अपने आपको ठीक कर रही होती है तब ही तिन रोबोट और आ जाते हैं और वो जैक को ले जा रहे होते हैं जैक को हो साता है और जैक उन्हें अपनी idea दिखाता है और सहर चलने को कहता है लेकिन उन्से कोई उसकी बात नहीं मानता तब रात में जैक को blue robot कीडे खिलाती है और पानी प्राती है जैक को रोबोर्ट का नियम होता है कि वो इसनों को स्वस्षरत चित रखेंगे लेकिन जैक को उन रोबोट पर बरोसा नहीं होता है इसलिए जैक एक मैसिज अपने दोस्त को सेंट कर देता है और अपने लोकेशन भी बता देता है उसके बाद जैक का दो जैक को बापस लाने के लिए उसी पलिस वाले को भेता है जब पुलिस वाला जैक को ढूंड रहा होता है तब जैक उन रोबोट को रुकने को कहता है जैक थोड़ी दूर जाकर प्लियर चलाकर उस पुला लेता है लेकिन पुलिस वाला उसी पर गन पॉइंट कर देता है कि उससे нач令 बेक्टरी चाहिए होती है जिस्टे की पुलिस वाला मर जाता है उसके वाद पुलिस वाले का एक साथ ही वहाँ से गाड़ी ले करके सहरी की और चला जाता है और जब वो सहर जाकर के ये सब बात बताता है कि Jack ने पुलिस ओपीसर को मार दिया है तब company के CEO को लगता है कि Jack ये सब कर रहा है और वो Jack को पकड़ने के लिए निकल जाते हैं वो उस जगेर पहुंचते हैं जहां पर उस टिस ओपीसर की लास होती है अगले दिन जैक और बिलू रोबोट उस जगह पहुंच जाते हैं, जहां वो जा रहे होते हैं, तब जैक को एक रोबोट दिखता है, असल में यह वो रोबोट होता है, जिससे सबसे पहले बनाया गया था, जैक तब देखता है कि यह सब मिलकर एक और नए रोबोट को बना रहे होते हैं असल हम ये सब करामन पीसी रोबोट की होती हैं जीसे सब से पहले टेस्टिंग के लिए बनाया गया था तब जैक शब्रोबोट से बात करता है जो इन सब रूबोट का मालक होता है जैप पूछता तुम ऐसा क्यों कर रहे हो तब वो रोबोट बताता है हम सिरो अपने आपको एडवांस बना रहे हैं जिस तरह इंसन बंदर से माना बना हम इंसानों के लिए कोई खत्रा नहीं है उसके वार रोबोट जैक के लिए एक गाड़ी त्यार कर देता है जिससे जैक घर जा सके सहर जाते हुए जैक आखरी वार उस बिलू रोबोट को मिलता है और उसको थैंक्स कहता है कि उसने जैक की जान बचाई थी वहीं दूसरी तरफ जैक को पकड़ने आ रहे लोग जैक की वाइफ को भी पकड़ कर ले आते हैं यह देखकर जैक के दोस्त को पता चलता है कि यह लोग जैक की फैमिली को खतम करना चाते हैं उसके वाद जैक का दो जैक की वाइफ को बचाने की कोशिश करने लगता है जिसकी वजह से वो लोग जैक के दोस्त पर गुरियां चला देते हैं जब जैक गाड़ी से अपने द तक जैक आजाता है और उन लोगों को सूट करने लगता है उन बुरे लोगों को खतम कर देता है लेकिन नुका बोस अभी भी बचा होता हु और वो जैक पर गंट कर देता है तभी एक creature रोबोट आ करके उसे मार देता है यह वही रोबोट अतो है जिसे ये रोबोट बना रहे होते हैं इसके बाद जैक अपनी बेटी को देखकर बहुत खुस होता है और वो बिलू रोबोट उसकी बेटी को देखकर वहां से चलियाती है लाट सीन में जैक और उसकी बाइफ अपनी बेटी की इसा सहर वापत जा रहे होते हैं और यहीं पर इस मूवी का अंत होता है